Vivekanand coaching channel, मैं गोकुल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैं जो आज वीडियो बनाने जा रहा हूं वो 10th biharboard के स्टूडेंट्स के लिए एनसीईआरटी के बुक से सभी क्वेश्चनों का मैं solution करवा रहा था। प्रीवियस वीडियोस में मैंने 8.1 एक्सरसाइज Trigonometry टॉपिक के एक्सरसाइज 8.1, 8.2 और 8.3 कंप्लीट solution मैंने करवा दिया था। और इस वीडियोस में मैं जो करवाने जा रहा हूँ वो एक्सरसाइज 8.4 Trigonometry के ही टॉपिक्स हैं, उसी के एक्सरसाइज 8.4 के मैं एक एक क्वेश्चनों का solution आपसे करवाने करवाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले मैं 8.4 स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा बेसिक पे बातें कर लूँगा। जैसे कि मैंने हर एक चैप्टर का स्टार्ट करने से पहले बेसिक चीज़ों को मैंने बताया था ध्यान देने के लिए, वैसे ही इन चैप्टर्स में भी, इन एक्सरसाइज में भी आपको बेसिक चीज़ों पे थोड़ा ध्यान देना होगा। तो इसमें तीन चार पॉइंट हैं, फार्मूला हैं, उस फार्मूला को आप ध्यान दीजिएगा कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है। अगर इसको जितना आप तोड़ोगे उतना टूटेगा ये। तो साइन स्क्वायर थीटा को आप लिख सकते हो one minus cos square theta, कोई दिक्कत नहीं। साइन स्क्वायर को हटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा, तो root under one minus cos square theta ये लिख सकते हैं। अगर कॉस स्क्वायर थीटा को आप चेंज करना चाहो तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर लिख सकते हैं one minus sine square theta. Square को हटाओगे तो क्या हो जाएगा, root under one minus sine square theta, कोई दिक्कत। तो मैंने देखा कि साइन थीटा का ही फॉर्मेट किस किस रूप में और कॉस थीटा, मतलब एक फॉर्मूला से ही ये टूटकर इतना बना। दूसरा फॉर्मूला आप फॉर्मेट देखेंगे, दूसरा फॉर्मूला याद रखेंगे, sec square theta minus tan square theta equal to one होता है। अगर आप इसको तोड़ना चाहो तो सेक स्क्वायर थीटा माइनस है तो वहाँ प्लस हो जाएगा, इधर आएगा तो टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक ना। और स्क्वायर हटाओगे तो ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटेगा तो ये हो जाएगा root under one plus tan square theta, ठीक है। उसके बाद अगर टेन स्क्वायर थीटा को चेंज करना चाहो तो सेक स्क्वायर थीटा प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस tan square theta. अगर स्क्वायर आप हटाओगे तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटाओगे तो sec square theta minus one root under tan theta. यानी कहने का मतलब टेन थीटा और सेक थीटा में रिलेशन इस तरह का होता है और इसको आप इस तरह से चेंज कर सकते हो। लास्ट जो है वो है cosec square theta, cosec square theta minus cot square theta equal to one. अब इसी को तोड़ना चाहो तो क्या कर लेंगे, कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस है तो उधर जाएगा तो प्लस कॉट स्क्वायर थीटा। अगर कॉस स्क्वायर थीटा को हटाना है तो कॉसेक स्क्वायर थीटा को अगर हटाना है तो स्क्वायर हट जाएगा root under one plus cot square theta. अगर कॉट स्क्वायर थीटा को करना है तो cosec square theta minus one root under cot theta. तो इस तरह से आप फॉर्मेट रिलेशन क्या होता है कॉसेक और कॉट के अंदर, सेक और टेन के अंदर, उसके बाद साइन और कॉस के अंदर एक। तो अब हमने रिलेशन जो जो था कंडीशन वो हमने समझा दिया। अब हम एक्सरसाइज के अंदर जाएंगे और एक्सरसाइज से रिलेटेड बातें हम जो है जो भी क्वेश्चंस होगा उसका हम solution करवाएंगे आपको। तो चलिए एक्सरसाइज 8.4 एक एक क्वेश्चन का मैं solution करवाऊंगा। क्वेश्चन है पहला कि त्रिकोणमिति अनुपातों के साइन ए, सेक ए एवं टेन ए को कॉट ए के पदों में लिखें। क्लियर। अब देखिए साइन को हमको लिखना है किसके टर्म में, तो कॉट के टर्म में। तो हमको कुछ ना कुछ जानकारी होना चाहिए तभी तो हम कॉट ए के रूप में हम उसे लिख सकते हैं। तो इसको हम कैसे लिखें, तो हमें पता है जितना बातें उतना हम लिख सकते हैं। साइन ए उल्टा होता है, साइन ए का उल्टा कौन होता है, कॉसेक ए, इतना तो हम जानकारी हैं, तो इसका उल्टा हम लिख सकते हैं वन बटा कॉसेक ए। अब इतना जब हम लिख सकते हैं तो आप समझिए यहाँ पे फॉर्मूला आइए कि कॉसेक ए बराबर कितना लिख सकते हैं, रूट अंडर वन बटा root under one plus cot square A. कोई दिक्कत? तो साइन ए को हमने लिख दिया कॉट ए के टर्म में। क्लियर। अब देखिए दूसरा चीज है कि सेक ए को, सेक ए को आप लिखिए किसके टर्म में, तो सेक ए को लिखिए कॉट ए के टर्म में। कॉट आ जाना चाहिए इसका फॉर्मूला से, आप जैसे भी तोड़ के लिखिए, लेकिन यहाँ पे कॉट आना चाहिए। तो हमको पता है कि सेक ए बराबर क्या होता है, one plus tan square A, tan square A तो स्क्वायर, तो वन प्लस टेन स्क्वायर को लिख सकते हैं कितना, तो इसको हम लिख सकते हैं कितना, वन बट्टा कॉट स्क्वायर ए, ठीक ना। तो इसको वन प्लस, अब स्क्वायर है तो वो इधर हम क्या करेंगे, वन प्लस स्क्वायर नहीं रूट अंडर लिखेंगे, रूट अंडर, तो रूट अंडर, ठीक है। तो रूट अंडर यहाँ पे क्या हो जाएगा, cot square A plus cot square A plus one, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, root under cot square A plus one बट्टा में कॉट ए। क्लियर। तो इस तरह से हमने समझ गया क्वेश्चन नंबर जो वन था इसमें यही था क्वेश्चन। टेन ए को क्या लिखेंगे, तो टेन ए को भाई भाई साहब एक दूसरे को उल्टा होता है तो कॉट ए, ठीक ना। तो इस तरह से पहला नंबर क्वेश्चन जो है वो, चलिए <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर टू जो था वो सेम टाइप के क्वेश्चन था, इसलिए मैंने उस क्वेश्चन को लीव किया और क्वेश्चन नंबर थ्री पे आया। क्वेश्चन नंबर थ्री के फर्स्ट क्वेश्चन में आप देखिए इसमें क्या क्वेश्चंस हैं वो समझना पहले। Sine square sixty three degree plus sine square twenty seven degree. अब ये हमको तो कोई फॉर्मूला है ही नहीं कि sine square theta plus sine square theta बराबर ये, कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है। तो हमें क्या करना है, एक साइन को कॉस में एक्सचेंज कर लेना है, बस हो गया। तो cos square सत्रह degree plus cos square तिहत्तर डिग्री, तो यहाँ पर भी दोनों सेम है रेशियो, तो हमको इसको भी एक को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि जब अलग-अलग होंगे तभी तो मतलब साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर में आएगा, तभी तो इसका कोई फॉर्मूला है, अदरवाइज कोई फॉर्मूले नहीं है। तो इसीलिए हम सबसे पहले कन्वर्ट कर लेंगे। अब देखो साइन को हम कॉस में लेकर आएंगे, तो साइन को हम क्या करेंगे कॉस में, तो ये लेकर के आएंगे साइन स्क्वायर हम कितना लिख सकते हैं, 90 डिग्री माइनस कितना, तो यहाँ पे देखो 27, तो 27 अगर घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तिरसठ हो जाएगा, प्लस साइन स्क्वायर एक को छोड़ देना है, कॉस स्क्वायर है तो एक को चेंज करो, कॉस स्क्वायर 90 डिग्री माइनस यहाँ पे कितना है तिहत्तर, तो तिहत्तर रखो, ठीक है, और प्लस कॉस स्क्वायर तिहत्तर डिग्री। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, sine square theta 90 degree minus theta बराबर क्या होता है कॉस स्क्वायर, तो कॉस स्क्वायर कितना 27 डिग्री प्लस साइन स्क्वायर 27 degree, sine square 27 degree बट्टा कॉस को किस में चेंज हो जाएगा साइन में, तो साइन स्क्वायर तिहत्तर डिग्री और प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर है ही कॉस स्क्वायर तिहत्तर डिग्री। यहाँ पे देखो ये फॉर्मूला हमको पता है कि कॉस स्क्वायर थीटा मतलब थीटा की जगह और ये थीटा दोनों सेम होना चाहिए, तो cos square theta plus sine square theta बराबर क्या होता है वन। फिर यहाँ पर sine square theta plus cos square theta बराबर वन, तो ये आंसर रहा। अब देखिए इस क्वेश्चन में के अंतर्गत देखना है हमें, तो यहाँ पे क्या होगा इस टाइप के क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन में देखिए इसमें क्या दिया हुआ है कि sine 25 degree into cos 65 degree plus cos 25 degree into sine 65 degree equal to what. तो यहाँ पे क्या हम करेंगे इस तरह के कंडीशन में हम क्या करना है तुम्हें, तो एक को साइन या कॉस किसी एक को एक्सचेंज कर लेना है, कॉस को साइन में, साइन को कॉस में, किसी एक में। तो यहाँ पे हम किसको करेंगे, तो देखो ये तो हमको पता है, कंफर्म है कि cos square theta plus sine square theta या sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। तो यहाँ पे हमको किस कंडीशन में लाना है, तो यहाँ पे साइन वाले को टर्म को छोड़ देना है, कॉस वाले को चेंज कर लो। तो sine 25 degree into cos को अगर हम चेंज करेंगे तो 90 डिग्री माइनस थीटा लिख सकते हैं। तो इसे प्रीवियस वाले वीडियोस में मैंने बताया था कि cos square 90 degree minus theta बराबर साइन थीटा होता है। तो यहाँ पे कितना घटाएं कि 65 हो जाए, तो 25, क्योंकि पीछे वाले को देखो 25 25, इसमें से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 65 प्लस यहाँ पर फिर देखो यहाँ पे हमने साइन कॉस को साइन किया है, तो मतलब हम यहाँ पे क्या करेंगे, साइन को कॉस करेंगे, तो इसको छोड़ दो, कॉस 25 डिग्री और इंटू साइन को हटाओ, साइन को हम कितना लिखेंगे 90 डिग्री माइनस कितना 25 डिग्री, क्लियर। अब देखो sine 25 degree into cos 90 degree minus theta बराबर साइन थीटा, थीटा की जगह पर कितना है 25 degree plus cos 25 degree into sine 90 degree minus theta बराबर क्या है कॉस थीटा, तो 25 डिग्री। अब देखो साइन स्क्वायर कितना हो जाएगा 25 degree plus cos square cos square 25 degree, तो sine square theta plus cos square theta बराबर कितना होता है वन। तो इस तरह से हमने देखा ये क्वेश्चन जो थ्री, थ्री क्वेश्चन नंबर दोनों था वो आपका क्लियर हुआ। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन तक कंप्लीटेड हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर एक्सरसाइज 8.4 के, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या है, nine sec square A minus nine tan square A, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, नाइन नाइन दोनों में क्या हो गया, कॉमन हो गया, बचा क्या sec square A minus tan square A. अब यहाँ पे हमको पता है कि sec square A minus tan square A बराबर कितना होता है वन, तो nine into one equal to nine. तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है ये सही होगा। अब चले आओ क्वेश्चन नंबर इसमें, क्वेश्चन नंबर सेकेंड में। क्वेश्चन नंबर सेकेंड में क्या है, one plus tan theta plus sec theta into one plus, देखो से sec square minus tan square A, तो यहाँ पे फॉर्मूला दिया हुआ है देख सकते हो, तो इतना बराबर कितना हम लिख सकते हैं वन लिख सकते हैं, तो इसके जगह पर वन लिख दिया तो नाइन इंटू वन हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेकेंड में क्या है, one plus tan theta plus sec theta into one plus cot theta minus cosec theta equal to क्या होगा। अब इसके वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, वन प्लस, ध्यान दो इस चारों में से ऑप्शन क्या होगा ये हमको मारना होगा। तो वन प्लस यहाँ पे हम कितना क्या लिखेंगे इसको, टेन थीटा है और प्लस इसको हम कितना लिख सकते हैं, टेन सेक को हम किस में बदल सकते हैं, तो कॉस में बदल सकते हैं, वन बट्टा कॉस थीटा, ठीक है। और टेन को हम लिख सकते हैं साइन थीटा बट्टा कॉस थीटा, इतना हम लिख सकते हैं, into one plus cot theta बराबर कितना होता है, cos theta by sine theta, इतना होता है। और माइनस माइनस कॉसेक थीटा को हम कितना लिख सकते हैं, वन बट्टा साइन थीटा लिख सकते हैं, क्लियर। अब यहाँ पे देखो कॉस थीटा कॉस थीटा दोनों में क्या हो जाएगा आपका, इन दोनों का एलसीएम कितना होगा, कॉस थीटा कॉस थीटा को कॉस थीटा होगा, कॉस थीटा कॉस थीटा को वन से करेंगे तो cos theta plus cos theta को कॉस थीटा से डिवाइड देंगे तो वन, वन को साइन से तो sine theta minus cos theta को कॉस थीटा से डिवाइड देंगे तो वन, वन को वन से तो वन प्लस में है, ठीक है, इंटू यहाँ पे कितना हो जाएगा साइन थीटा साइन थीटा दोनों का एलसीएम साइन थीटा और वन को अगर एलसीएम करेंगे इससे करेंगे तो कितना हो जाएगा साइन थीटा और बीच में plus sine theta sine theta को एलसीएम करेंगे वन, वन को कॉस से तो cos theta minus sine theta को साइन थीटा डिवाइड करेंगे वन, वन को वन से वन, ठीक है। अब यहाँ पे देखना है क्या हो जाएगा ये cos theta plus sine theta, ठीक है, प्लस वन बाई में कॉस थीटा और इंटू साइन थीटा प्लस कितना है कॉस थीटा और माइनस वन बाई में साइन थीटा। यहाँ पे देखो sine cos theta plus sine theta plus one, तो a plus b into a minus b, तो a plus b into a minus b equal to क्या होता है, a square cos theta plus sine theta a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर बाई में cos theta into sine theta, तो cos theta into sine theta. अब इसको हम कितना लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो cos square theta cos square theta plus sine square theta plus two into cos theta into sine theta minus one बट्टा में कितना है cos theta into sine theta, cos theta into sine theta. अब देखो cos square theta plus sine square theta कितना हो जाएगा वन, और यहाँ है माइनस में, यहाँ पे प्लस में, तो प्लस माइनस कैंसिल, बचा कितना, बचा कितना two cos theta into sine theta बट्टा में cos theta into sine theta, तो cos theta sine theta cancel, cos theta sine theta cancel, two answer हुआ। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी। इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर दो देखा, ठीक है।